Hello, hi, welcome. मैं हूं आपका बंदा ghoomketu, मेरा नाम है Shashank, your boy next door. दिन है आ, क्या है दिन, थर्सडे का दिन है, तेईस तारीख है, यानी कि कल आप मेरा वीडियो देख रहे हैं जो कि आपके लिए आज है, और रात में बज रहे हैं साढ़े दस। हमें मौका अभी मिला है क्योंकि भैया वीडियो बनाने से पहले वीडियो की तैयारी भी करनी पड़ती है। मगर अगर आपने ढंग से ध्यान से इस वीडियो को देखने से पहले इस वीडियो का टाइटल और डिस्क्रिप्शन पढ़ा होगा तो आपको पता होगा कि आज हम बात करने जा रहे हैं मूवी बेल बॉटम के बारे में। आपका कभी वास्ता पड़ा है बेल बॉटम से? बचपन में पहने, मैंने भी पहने थे, कुछ तो आते थे नॉर्मल वाले बेल बॉटम, ठीक है। हमने कहा भाई साहब हमारे एकदम जूतों के ऊपर रखे रहना चाहिए, अमिताभ बच्चन टाइप, ठीक है। मामा के घर गए थे, वहां पे हुआ क्या कि उन्होंने, उनके कपड़े की दुकान है, उन्होंने बोला भैया आपके लिए कपड़ा निकाला गया है, बनवा लीजिएगा जो बनवाना है। हाँ, बहुत सही, जीवन में बेल बॉटम बनाया जाएगा, ठीक है, बेल बॉटम बनाया जाएगा। भैया गए, टेलर को हमने एकदम कस्टमाइज बेल बॉटम बनाने का ऑर्डर दे दिया। अब भैया जब वो बेल बॉटम बन के आया तो फिटिंग बड़ी अच्छी थी, मगर जो नीचे की मोहरी थी ना वो कुछ ज्यादा ही थी। एक दो दफा पहनने के बाद ना हमें खुद वो बेल बॉटम कम शरारा ज्यादा लगने लगा, उसके बाद वो धरा रह गया। इस कहानी से मूवी की कहानी का कोई आपस में मेलजोल नहीं है। जी हाँ, it is just a common bell bottom story, यानी कि मेरे लाइफ में बेल बॉटम का क्या हिसाब था, ठीक है। अब बात करते हैं मूवी बेल बॉटम के बारे में। ये कुछ एक ऐसी स्टोरी है जिसको आप स्टोरी के साथ साथ ये भी कह सकते हैं कि भैया इसमें कुछ भी स्टोरी नहीं है, क्योंकि सच्ची घटनाओं पे ये आधारित है। इंडिया का एक स्पाई जिसका कोड नेम बेल बॉटम था, वो एक स्पेसिफिक मिशन को अंजाम देता है किसी फॉरेन सॉइल पे, और पहली दफा इंडिया किसी हाईजैक को नाकाम करने में पूरी तरह से कारगर साबित होती है। यानी कि हाईजैक हो जाने के बाद भी no casualties, no damage, yet everything recovered in the same stature. कहानी बेस्ड है नाइनटीन एटी फोर में, जहां पे इंडिया की इंडियन एयरलाइंस को हाईजैक करके पहले ले जाया जाता है लाहौर, फिर वहां से इसको ले जाया जाता है दुबई। और इसी सारे बीचों में आपको डिफरेंट डिफरेंट प्रकार की चीजें, बैक स्टोरी, कैसे वो अपने एजेंट के रूप में आए हैं, क्या कर रहे हैं, कौन कर रहे हैं, ये सारी चीज बेल बॉटम के चारों तरफ आपको दिखाई गई है। बेल बॉटम की थोड़ी सी पास्ट हिस्ट्री भी दिखाई गई कि वो क्यों, कैसे, कब बेल बॉटम बने, जिसमें एक इमोशनल मां का एंगल डाला गया है। आ, इस बात में कितनी सच्चाई है कितना झूठ ये नहीं कह सकता हूं, क्योंकि घटना सच्ची है ये मुझे पता है, पर वो एजेंट किस घटना की वजह से बने, वो घटना कितनी सच्ची है या नहीं वो मुझे नहीं पता है, बट then establishment काफी अच्छा दिखाया गया है। और अभी मैं स्टोरी की बात कर रहा हूं, कैरेक्टर पे मैं पहुंचा नहीं हूं, ठीक है। कैरेक्टर्स के बारे में बड़े आराम से बात की जाएगी। आगे आगे जैसे आप स्टोरी में बढ़ते जाते हैं, आपको कहीं पे भी स्टोरी एक सेकंड के लिए भी अनप्रेडिक्टेबल नहीं होती है। आप प्रेडिक्ट कर सकते हो, आपको पता है नेक्स्ट क्या होने वाला है, नेक्स्ट क्या होने वाला है, फिर नेक्स्ट क्या होने वाला है। मगर आदिल हुसैन साहब ने एक पूरी स्टोरी में डायलॉग डाला है जो हमको कभी नहीं भूल सकता, उसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। मूविंग फॉरवर्ड, कहानी में पूरी तरीके से लास्ट हाफ कैप्चर किया गया है सिर्फ हाईजैक के बारे में, और हाईजैक कैसे हुआ, कब हुआ, कैसे अब आगे काम कर रहे हैं, इंडियन गवर्नमेंट का क्या रोल है, रॉ उसमें क्या कर रही है, आई बी उसमें क्या कर रही है, I S I क्या कर रही है, इसी सारी चीजों को जोड़ते हुए ताना बाना पूरा कहानी आपको दिखाया जाता है। Now the story bit is confirmed. Story में कोई कमी आपको कहीं नहीं दिख रही है और आप कमी निकाल भी नहीं सकते, क्योंकि जैसे स्टोरी के आगे ये लग जाता है सच्ची घटनाओं पर आधारित, तो डायरेक्टर लिबर्टी थोड़ी सी कम हो जाती है और जो भी स्क्रीन पे दिखाया जाता है उसमें सच्चाई आप खोजने लग जाते हैं। तो स्टोरी में बेल बॉटम को हम पांच स्टार में से चार स्टार देंगे। There is nothing जो कि मेरे हिसाब से गलत है, आ, बाकियों को लग सकता है। आ, आपका मुंह, आपका जबान, आपका आंख, आपका दिमाग, हमने रोका थोड़े, ठीक है। Now coming to the acting bit of it, मेरे साथ इसमें भी एक तो खेल हुआ, बहुत तगड़ा खेला हो गया, एकदम खेला हो गया भैया। हमने पूरी मूवी देख डाली, उसके बाद जब अभी हम ये Review देने के लिए, बाल बाल सही है कि नहीं, बाल सही है ना, बाल सही है ना, तो बॉस पूरी मूवी मैंने देख ली। मेरे साथ खेला ये हुआ कि जब मैं इस मूवी के लिए रिसर्च कर रहा था, I was like Lara Dutta कहाँ थी मूवी में। मैं जेन्युइनली अपने आप से पूछ रहा हूँ, मैंने टाइप करने के लिए हाथ भी आगे बढ़ा दिया था, Lara Dutta seen in Bellbottom. थोड़ी देर बाद जब मैंने कास्ट की डिटेलिंग पढ़ी तो मुझे को पता चला कि जो इंदिरा गांधी का रोल है वो लारा दत्ता जी ने किया हुआ है। तो भैया जिसने कॉस्ट्यूम और मेकअप किया है, वाह! मैंने पूरी मूवी देख ली, मेरे को नहीं पता चला लारा दत्ता थी। और लारा दत्ता को भी ये कहूंगा कि भैया उन्होंने क्या एक्टिंग में करामात की है कि कहां अंदाज की लारा दत्ता, कहां लारा दत्ता एक क्या था, क्या नाम था उसका, बबली मुन्नी क्या बनी हुई थी भागम भाग में, वो लारा दत्ता और इंदिरा गांधी के रूप में लारा दत्ता, आपकी आंखें खुली खुली रह जाएंगी। उसके बाद वानी कपूर का बहुत ही छोटा सा बट ऐसा कैमियो वैमियो टाइप का रोल है, मगर हाँ मैडम ने काम ढंग का किया है, नाचा वाचा है, एक दो जगह एक्टिंग की है, जहां पे एक्टिंग की है वहां पे ढंग की एक्टिंग की है, कोई गड़बड़ नहीं दिख रही है। पर आप बोली कि उनको काम करने का मौका बहुत ज्यादा मिला तो नो not never, कभी भी नहीं।
मूवी में वो एक गेस्ट अपीयरेंस की तरह काम कर रही है, मगर जो भी किया उन्होंने ढंग का किया है। बाकी थोड़े मोड़े छोटे मोटे बहुत सारे कैरेक्टर हैं। अक्षय कुमार की माता जी का रोल किया हुआ है डॉली आलूवालिया ने, जिनको आपने विकी डोनर में भी देखा था और नाना प्रकार की मूवीज में भी देखा था। तो इस बार भी वो अपने पूरे रोल को जस्टिफाई कर रही थी। साथ ही साथ अगर आप आदिल हुसैन की बात करें तो वाह क्या बात है, बहुत मजेदार सा उन्होंने रोल किया। और उनका एक डायलॉग है, सर एक नवजात कुत्ता रोड पे पैदा हुआ, उसने अपनी मां को देखा और पूछा कि मां पिताजी कैसे दिखते थे। अच्छा, don't quote me on this, मैं एक्टर नहीं हूं हाँ, और ना मुझे डायलॉग पूरा याद है, मैं तो बस वो वाह मैं चाह रहा हूं, ठीक है। आगे का डायलॉग। तो कुत्ते की मां ने कहा, बेटा एक दिन वो चुपके से पीछे से आए और पीछे से ही चले गए। तो सर आप जानते हैं रॉ वो पिताजी हैं। भाई इस डायलॉग के बाद नाम तो ऐसे oh my God, oh my God, oh my God, मेरा ऐसे हो गया था। तो आदिल हुसैन जी ने बहुत अच्छा काम किया है। अब काम की बात बताते हैं आपको अक्षय कुमार। ऐसे कुछ खास बताने के लिए है नहीं, अक्षय कुमार जी वही करते हैं जो वो हर बार करते हैं, that is उम्दा एक्टिंग, बहुत अच्छा स्टांस, खूबसूरत कैमरा में अपने आप को दिखाना और उसके बाद हर एक रोल को उसी तरह से निभाना जिस तरह से वो रोल है। तो Akshay Kumar has done a fabulous job, there is nothing to worry about. अगर आप अक्षय कुमार फैन हैं और सिर्फ उनकी वजह से मूवी देखने जा रहे हैं या देखना चाहते हैं तो आप बिल्कुल भी निराश नहीं होंगे। बहुत सारे लोगों ने अच्छा अच्छा छोटा छोटा बड़ा बड़ा रोल किया हुआ है मूवी में, उन सभी का काम एक्टिंग वाइज बहुत अच्छा है। तो अगर आप अच्छी परफॉर्मेंसेस देखने जा रहे हैं, you will not be disappointed. Again acting के लिए मैं आपको पांच में से साढ़े तीन साढ़े तीन स्टार, हाँ जी, जिसमें से दो तो अक्षय की वजह से ही है, ठीक है, बाकी सब डेढ़ में खप गए। नहीं, डेढ़ नहीं खप गए, वो एक जो है ना वो आदिल हुसैन जी है, बाकी आधे में बाकी सब खप गए, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं डायरेक्शन के बारे में। डायरेक्शन जिन्होंने इस मूवी का दिया है उनका नाम है रंजीत एम तिवारी जी। रंजीत जी ने बहुत सारी मूवीज में असिस्टेंट डायरेक्टर, एसोसिएट डायरेक्टर का काम किया हुआ है। कुछ मूवी का नाम हम आपको बताते हैं, thanks माँ, Patiala house, Katti Batti and what not. पर भाई साहब ने अपना डायरेक्टोरियल डेब्यू किया लखनऊ सेंट्रल से। तो Lucknow Central was another another level of movie जो मैंने देखी थी और मुझे बहुत अच्छी लगी थी। तो उसमें भी मुझे डायरेक्शन काफी पसंद आया था। मूवी कहीं थोड़ी बहुत खो जाती है बीच में स्टोरी की वजह से, but yet I like the direction bit. Again आपको वही सेम चीज बेलबॉटम में भी देखने को मिलती है कि आप डायरेक्शन अगर देखने जा रहे हैं, if you are in a mood कि भैया डायरेक्शन देखना, कुछ अच्छा मजेदार काम देखना है, तो वो मजेदार काम आपको देखने को मिलेगा। तो तो all thanks to Ranjit Tiwari ji, Ranjit M Tiwari ji.
जिन्होंने बहुत ही उम्दा और खूबसूरत काम अपनी डायरेक्शन में दिखाया है। अगर आप डायरेक्शन की बात करें तो पांच में से साढ़े चार स्टार मैं उनको दूंगा। फाइनल वर्डिक्ट देते हुए अगर मुझे कुछ बताना हो तो मैं आपको यही बताऊंगा कि भैया बेल बॉटम को पांच में से चार स्टार मैं देने वाला हूं। हाँ जी, चार चार तो पांच में से चार स्टार मैं देने वाला हूं, यानी कि मेरे स्टाइल में थम्स अप ऐसा वन तो फोर थम्स अप मैं देके खत्म कर रहा हूं। और अगर आप कुछ नहीं कर रहे हैं या फिर आप खाली हैं और आपके साथ कोई अच्छी कंपनी है जिसके साथ आप खूबसूरत मूवी देखना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं बेल बॉटम। गाने अच्छे हैं, मूवी अच्छी है, पिक्चराइजेशन अच्छा है, कैरेक्टर्स अच्छे हैं, फैमिली के साथ बैठ के देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। एक बार भी आपको इधर उधर नहीं देखना पड़ेगा। और आपको ये मूवी देखते समय अपना दिमाग किसी को किराए पे नहीं देना पड़ेगा, आप अपना दिमाग रख के ये मूवी देख सकते हैं। आपको किसी भी जगह ऐसा नहीं लगेगा ओ बेटे कैसे, तो ऐसी कोई फीलिंग आपको नहीं आएगी। मूवी ऑल इन ऑल बहुत अच्छी है, मेरे तरफ से चार थम्स अप। बाकी आ, मैं हूं आपका बंदा ghoomketu, मेरा नाम है शशांक। आपने अपनी बेल बॉटम की कोई स्टोरी अगर शेयर करनी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। मेरे बाल कॉर्पोरेट कल्चर कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो मिलता हूं किसी अगले वीडियो में ट्यूसडे को, ठीक है। In the meanwhile you can enjoy the whole whole video, और उसके बाद आप ना थोड़ा सा लाइक शेयर कमेंट भी कर देना, ठीक है। ghoomketu मेरा नाम है, मतलब नहीं शशांक मेरा नाम है, ghoomketu चैनल का नाम है। मिलता हूं किसी अगले वीडियो में। In the meanwhile enjoy your day, enjoy your life. Hasta la vista baby. अगर आप मुझे इस हाल में बिना दाढ़ी के देख के थोड़ा सा चौकन्ने चकाचौंध और ओ my God हो गए हैं तो आपने इसका मतलब इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है। तो अगर आपने इसके पहले का वीडियो नहीं देखा, मेरा क्या कैमरा सीधा है।